Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज की वीडियो में हम types Of impeller के ऊपर बात करेंगे और बात करेंगे कि कौन सा impeller हाई फ्लो रेट के लिए यूज़ किया जाता है। तो चलिए uh, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले जो impeller आता है वो open type impeller होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि सिंपल वेंस बनी होती हैं और इनकी सपोर्ट में कोई पीछे प्लेट नहीं होती, ठीक है। और ये इस टाइप का जो impeller होता है वो ज़्यादातर वीक होता है और इंडस्ट्रीज़ में जो ये यूज़ होता है वो स्मॉल पंप के लिए यूज़ होता है, ठीक है। ये ज़्यादा एफिशिएंट नहीं होते। तो पहली टाइप में ये impeller आप देख रहे हैं, ये open type impeller है, ठीक है। ये स्मॉल पंप में यूज़ होता है और सॉलिड लिक्विड में यूज़ किया जाता है, ठीक है। और ज़्यादातर इसमें एक ये है कि ये चौक नहीं होता, ठीक है। तो इसकी पहचान ये कि सिंपल वेंस के साथ कोई पीछे बैकअप प्लेट नहीं होगी, ठीक है। सीधा हब के साथ जो है इसके वेंस लगे होते हैं, ठीक है। ये open type impeller है। सेकेंडली अगर मैं बात करूं तो जो है Semi-open impeller, ठीक है, जहाँ इसको सेमी क्लोज भी कहते हैं, Semi-open impeller, ठीक है। इसमें क्या होता है कि वेंस तो होती हैं लेकिन पीछे एक सपोर्ट के लिए एक प्लेट भी होती है, ठीक है। इसलिए इसको सेमी ओपन या सेमी क्लोज impeller कहा जाता है और ये ज़्यादातर जो है वो मीडियम साइज़ के पंप के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। और ये एफिशिएंट है according to open type impeller के, ठीक है। और ये भी बेसिकली सॉलिड लिक्विड ट्रांसफ़र करने के लिए यूज़ किया जाता है। नंबर थर्ड पे हम बात करेंगे तो वो है closed type impeller, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा एफिशिएंट रहता है। इसमें क्या होता है कि वेंस के आगे पीछे दोनों तरफ जो है वो प्लेट लगा दी जाती है और ये बहुत ज़्यादा एफिशिएंट होता है और ये अक्सर जो है वो हमारा लार्ज पंप, बड़े पंप को लिए ये यूज़ किया जाता है और यही पंप जो है हाई फ्लो रेट के लिए भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो ज़्यादा सबसे ज़्यादा जो एफिशिएंट होता है वो हमारा closed type impeller होता है, ठीक है। और ये लार्ज पंप पे यूज़ किया जाता है। बेसिकली क्लियर वाटर या चिल्ड वाटर या जो हमारा आ, कोई भी जो वाटर है क्लीन, उससे हम जो है वो हाई फ्लो रेट के लिए हम क्लोज टाइप का impeller यूज़ करते हैं और ये सबसे ज़्यादा एफिशिएंट भी रहता है। तो मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।